तो क्लास, अब हम सीखेंगे हमारे तीसरे सब टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस। तो मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस की अगर हम बात करें तो हर एक इंडिविजुअल या हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का जो जेनेटिक मटेरियल है वो कहीं ना कहीं स्पेसिफिक होता है। यानी जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनके पास कुछ unique species specific DNA sequences होते हैं और ये ही डीएनए सीक्वेंसेस आगे जाके स्पेसिफिक प्रोटीन बनाने में मदद करते हैं जो बॉडी के बहुत सारे फंक्शंस परफॉर्म करते हैं। तो जो मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक्स है वो इन स्पीशीज स्पेसिफिक डीएनए को विजिबल करवाने में मदद करती है और डायग्नोसिस में भी मदद करती है, ताकि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर जो डिजीजेस हो रही हैं उसे हम जल्दी से जल्दी डिटेक्ट कर लें या आइडेंटिफाई कर लें। तो इसके लिए हम सबसे पहले बात करेंगे कन्वेंशनल मेथड ऑफ डायग्नोसिस। अगर हमें किसी डिजीज़ को पहचानना है तो जो पहले से पुराने ज़माने से मेथड चले आ रहे हैं वो क्या-क्या है। उसमें सबसे पहले हम बात करते हैं यूरिन एनालिसिस की। हम यूरिन सैंपल लेते थे और उस यूरिन सैंपल के थ्रू हम पता लगाते थे कि कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है और क्या डिजीज़ इंडिविजुअल के अंदर हुई है। दूसरा कन्वेंशनल मेथड होता है सीरम एनालिसिस, जिसमें हम ह्यूमन बॉडी से ब्लड सैंपल लेते थे, फिर उसमें से सीरम अलग करके पहचानते थे कि कौन सा ऑर्गेनिज्म है जो डिजीज़ कॉज कर रहा है और इससे डायग्नोसिस में मदद मिलती थी। पर कहीं ना कहीं ये जो दोनों मेथड हैं डायग्नोसिस के, जैसे कि यूरिन एनालिसिस और सीरम एनालिसिस, इनसे अर्ली डिटेक्शन पॉसिबल नहीं था। यानी जो डिजीज़ पहचान में आती थी वो बहुत टाइम बाद आती थी, तब तक ह्यूमन बॉडी में बहुत हद तक इन्फेक्शन फैल चुका होता था। तो इसलिए हमने डिस्कवर किए मॉडर्न डायग्नोस्टिक मेथड्स जिनसे हम अर्ली डिटेक्शन कर सकें पैथोजन का और डिजीज़ का। तो जो मॉडर्न डायग्नोस्टिक मेथड्स हम यहाँ पर सीखेंगे उसमें सबसे पहला है हमारा पीसीआर, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, दूसरा है हमारा ELISA, that is enzyme linked immunosorbent assay, और जो थर्ड है उसका नाम है आरडीटी यानी रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। तो ये जो तीनों मॉडर्न डायग्नोस्टिक मेथड्स हैं, इन तीनों की वजह से हमारा जो मेन पर्पस है अर्ली डायग्नोसिस का, डिजीज़ को जल्दी पहचानने का, ताकि हम उसे फटाफट ठीक कर सकें, वो इनकी वजह से पूरा हो सका। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पीसीआर यानी पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के बारे में। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन परफॉर्म की जाती है इस इंस्ट्रूमेंट यानी लैब अपैरेटस के अंदर, जिसमें हम बात करते हैं हम एक स्पेसिफिक डीएनए सेगमेंट की बहुत सारी कॉपीज बनाते हैं। यानी जो स्मॉल क्वांटिटी में डीएनए अवेलेबल है हमारे पास, हम उसे एम्पलीफाई करते हैं और उसकी बहुत सारी कॉपीज बनाते हैं।
और इसी के साथ साथ जो पीसीआर है उससे हम इंडिविजुअल्स को भी आइडेंटिफाई करते हैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग करके। तो अगर हमारे पास बहुत ही कम क्वांटिटी में या बहुत ही कम कंसंट्रेशन में बैक्टीरिया वायरस अवेलेबल है जो डिजीज़ कॉज कर रहा है, हम इस कम कंसंट्रेशन को भी डिटेक्ट कर सकते हैं पीसीआर की मदद से। और वो हम कैसे करेंगे? हम इस बैक्टीरिया वायरस के न्यूक्लिक एसिड को एम्पलीफाई करेंगे, उसकी बहुत सारी कॉपी बनाएंगे और इसी तरीके से जल्दी से जल्दी मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस हो जाएगा। अगर हम बात करें एप्लीकेशंस ऑफ पीसीआर की, तो पीसीआर की एप्लीकेशंस में हम सबसे पहले बात करेंगे एचआईवी वायरस के बारे में। पीसीआर को रूटीनली अब यूज़ किया जाता है एचआईवी वायरस डिटेक्ट करने में एड्स पेशेंट्स के अंदर। दूसरा, हम बात कर रहे हैं किसी भी तरीके का जो जेनेटिक डिसऑर्डर है या जो म्यूटेशन हुआ है जीन में, वो भी हम डिटेक्ट कर सकते हैं पीसीआर के थ्रू। और एक और जो हम बात कर रहे हैं वो है जीन म्यूटेशन। तो हम पीसीआर को यूज़ कर सकते हैं जीन में म्यूटेशन पता करने के लिए, स्पेशली जो सस्पेक्टेड कैंसर पेशेंट्स होते हैं उनमें भी। तो बच्चों, क्या आप जानते हैं कि पीसीआर काम कैसे करता है? चलिए हम इसे यहाँ पर एक वीडियो के थ्रू समझते हैं। तो यहाँ पर आपको दिखाया गया है एक सैंपल जो हम स्टडी करेंगे पीसीआर के थ्रू। इस सैंपल से हम लेंगे डीएनए और उसका टारगेट डीएनए पीसीआर में डालकर उसकी बहुत सारी कॉपीज बनाएंगे और रिसर्च में यूज़ करेंगे। तो इसके लिए हम क्या प्रोसेस फॉलो करते हैं? यहाँ पर एक लैब इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है पीसीआर के लिए, जिसे हम थर्मल साइक्लर बोलते हैं, जो कि टेम्परेचर साइकिल्स चलाता है। इसके लिए हम हमारा एक टारगेट डीएनए लेते हैं एज ए सैंपल, हम लेते हैं प्राइमर्स और लेते हैं न्यूक्लियोटाइड्स जो डीएनए एम्पलीफाई करेगा, इसी के साथ साथ पॉलीमरेज भी। तो इन सभी को हम यहाँ पर एक एपेंड्रॉफ ट्यूब में डालते हैं और उसे फाइनली इस पीसीआर मशीन यानी थर्मल साइक्लर में रख देते हैं। उसके बाद यहाँ पर चलती हैं अलग-अलग टेम्परेचर की साइकिल्स, जो कि डीएनए को किस तरीके से एम्पलीफाई करती है वो यहाँ पर हम देखेंगे। तो जो हमारा टारगेट डीएनए यहाँ पर आपको दिखाया गया है, ये अलग-अलग साइकिल्स के थ्रू फॉलो होगा। सबसे पहले होगा डीनेचुरेशन, जो 95 डिग्री पे होगा। इतने हाई टेम्परेचर पे डीएनए के दोनों स्ट्रैंड्स अलग हो जाएंगे। फिर इसके बाद आता है हमारा टैग पॉलीमरेज या डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम, जो as a heat resistant enzyme होता है। और साथ में काम आएंगे प्राइमर्स, जो कि स्टार्टिंग पॉइंट के लिए हैं डीएनए रेप्लिकेशन के लिए, और फ्री न्यूक्लियोटाइड्स। तो नेक्स्ट स्टेप है जो अनीलिंग है, उसमें ये डीएनए प्राइमर्स, न्यूक्लियोटाइड्स और पॉलीमरेज मिलके डीएनए को आगे एक्सटेंड करेंगे एम्पलीफाई करते हुए। तो आप देख पा रहे हैं किस तरीके से यहाँ पे न्यूक्लियोटाइड्स जुड़ते जा रहे हैं और डीएनए का कॉम्प्लीमेंट्री बनता जा रहा है एक्सटेंशन में, जो कि 72 डिग्री पे होता है।
इसके बाद हम बात करेंगे दूसरी मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक की टेक्निक जिसे हम बोलते हैं एलाइसा। एलाइसा का फुल फॉर्म है enzyme linked immunosorbent assay. ELISA एक ऐसी टेक्निक है जिसमें हम पेप्टाइड्स, प्रोटीन्स, एंटीबॉडीज और हार्मोन्स को आइडेंटिफाई करते हैं। तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, ये जो टेस्ट परफॉर्म किया जा रहा है ये डिटरमाइन करता है अगर हमारी बॉडी में कोई एंटीबॉडीज बन रही हैं किसी पर्टिकुलर इन्फेक्शियस कंडीशन के अगेंस्ट में। तो जो हमारी बॉडी में एंटीबॉडीज बनती है कोई पर्टिकुलर इन्फेक्शन के लिए, तो उसको भी डिटरमाइन करने में एलाइसा मदद करता है। अगर हम बात करें क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं एलाइसा में या किस तरीके से ये परफॉर्म किया जाता है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर एक वायरस सैंपल या एंटीजन की जो यहाँ सरफेस पे प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हमने यहाँ पे एक प्लेट या एक सरफेस लिया है जिसपे हमारे पास एंटीजन प्रेजेंट है, फॉर एग्जाम्पल वायरस सैंपल। अब हम क्या करते हैं, हम इसे वॉश करवाते हैं एंटीबॉडी से, ऐसी एंटीबॉडी जिसके साथ हम बात कर रहे हैं एंजाइम कॉन्जुगेट अटैच्ड है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये है रेड कलर का हमारा एंटीजन जो ऑलरेडी सरफेस पे प्रेजेंट था। इसके ऊपर हम बात कर रहे हैं ग्रीन कलर का जो आपको वाई शेप स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये है एंटीबॉडी और इस एंटीबॉडी पे अटैच्ड है हमारा एंजाइम कॉन्जुगेट। तो antibody with enzyme conjugate is attached to viral antigen. तो जैसा कि आप लोग जानते हैं जैसे ही एंटीजन एंटीबॉडी बाइंड होंगे तो यहाँ पर रिएक्शन होगी। इसी के साथ साथ फिर जो थर्ड स्टेप होता है जिसमें हम बोल रहे हैं यहाँ पर अब ऐड किया जाता है सबस्ट्रेट। जैसा कि आप ये ब्लू कलर का स्ट्रक्चर देख पा रहे हैं, ये है हमारा सबस्ट्रेट। तो जैसे ही हम सबस्ट्रेट को ऐड करेंगे तो एक रिएक्शन परफॉर्म होगा जिसमें जो सबस्ट्रेट है वो एंजाइम की मदद से कन्वर्ट कर दिया जाएगा एक कलरफुल प्रोडक्ट में। तो अल्टीमेटली जो कलर चेंज आएगा वो हमें मदद करेगा डिटेक्ट करने में कोई पर्टिकुलर एंटीबॉडी या कोई पर्टिकुलर पेप्टाइड या प्रोटीन। तो ओवरऑल आपने देखा किस तरीके से हमने यहाँ पर एंटीजन एंटीबॉडी को यूज़ करके और एंजाइम सबस्ट्रेट रिएक्शंस को यूज़ करके कलर चेंज प्रोड्यूस किया जो कि मदद कर रहा है हमें डिटेक्ट करने में। इसके बाद अगर हम बात करें एप्लीकेशंस ऑफ एलाइसा के बारे में, एलाइसा है वो हमें सबसे पहले मदद कर रहा है for the detection of potential food allergens में। दूसरा एप्लीकेशन हम देख रहे हैं ये मदद करता है एंटीबॉडीज़ को डिटेक्ट करने में किसी ब्लड सैंपल में, जैसे कि एचआईवी या बर्ड फ्लू। तो ओवरऑल हम बोल रहे हैं कि जो एलाइसा है it helps in the detection of antigens, pregnancy hormones, drug allergens या जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स। इसके बाद हम सीखेंगे हमारी दूसरी टेक्निक के बारे में जिसे हम बोलते हैं ऑटो रेडियोग्राफी। ऑटो रेडियोग्राफी में हम यूज़ करते हैं एक्सरे फिल्म जो हमें मदद करती है रेडियो एक्टिव मटेरियल्स को डिटेक्ट करने में। तो use of x-ray film to detect the radioactive materials, इसमें हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले जो हमारा टारगेट डीएनए है उसे डाइजेस्ट किया जाता है रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स की मदद से।
इसके बाद फिर जो डीएनए फ्रेगमेंट्स हैं उन्हें डीनेचर किया जाता है और उन्हें जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से सेपरेट किया जाता है। उसके बाद जो डीएनए फ्रेगमेंट्स हैं उन्हें ट्रांसफ़र किया जाता है एक मेम्ब्रेन फ़िल्टर के थ्रू। उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप की, जिसमें जो फ़िल्टर है उसे अब हाइब्रिडाइज किया जाता है एक रेडियो एक्टिव डीएनए प्रोब से। तो जो रेडियो एक्टिव डीएनए प्रोब है या जो मॉलिक्यूल है वो इस सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए या आरएनए के साथ हाइब्रिडाइज होता है और कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए बनाने में मदद करता है। तो इसके बाद जो डीएनए फ्रेगमेंट है वो हाइब्रिडाइज होता है रेडियो एक्टिव डीएनए के साथ और इसे फाइनली डिटेक्ट किया जाता है ऑटो रेडियोग्राफी के थ्रू। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, हम यहाँ पर विजुअलाइज करते हैं लेबल डीएनए को एक्सरे फ़िल्म में। तो ओवरऑल जो ऑटो रेडियोग्राफी है वो हमें मदद करती है to investigate and find the various properties of DNA. तो अगर हमारा कोई म्यूटेटेड जीन है वो यहाँ पर अपीयर नहीं होगा फोटोग्राफिक फ़िल्म में। ऐसा इसलिए क्योंकि जो प्रोब है उसका कॉम्प्लीमेंट्री अवेलेबल नहीं होगा म्यूटेटेड जीन के साथ। तो इस तरीके से हम बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ डीएनए की स्टडी कर सकते हैं और इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं ऑटो रेडियोग्राफी के थ्रू।